बिग पॉस सीजन 14 में सारा गुरुपाल के पहले एवेक्शन के साथ ही घर में अब कहानी और दिल्चस्प होने वाला है। इस सीजन में निक्की तंबोली काफी सुर्खियों में हैं जिने सीनियर्स भी काफी सपोर्ट करते दिखें। सारा गुरुपाल के जाने के बाद अब सीनियर्स बाकी बचे 10 कंटेस्टन के लिए खेल को और मुश्किल करते दिखेंगे। सीनियर्स पहले से ही जहां घरवालों से अपने मन मताबी काम करवाने में लगे थे लेकिन अब उनकी मनमानी और भी बढ़ने वाली है। इतना ही नहीं। सीनियर्स के साथ अब निक्की तंबोली भी शामिल हो चुकी है। कॉलर्स चैनल ने एक वीडियो शेयर किया है जिसमें निक्की तंबोली चान कुमार से अपनी मसाज करवाती निज़र आ रही है। आपको पतादे कि निक्की तंबोली घर की पहली फ्रेशर कंटेस्टेंट है जिने सेनियर्स द्वारा सेफ किया गया है। जिसके बाद अब निक्की के पास वो सारे पावर और अधिकार हैं जो बाकी तीनों सिनियर्स याने हीना खान, सिधार्थ शुकला और गोहर खान के पास हैं। सो ऐसे में अब निक्की तंबोली अपनी सुपावर और अधिकार का भरतूर फैदा उठाती नज़र आएंगे। निक्की तंबोली घरवालों पर रॉब जाड़ेंगे और उनसे मनमानी सेवा भी करवाती नज़र आएंगे। कलर्स ने सोशल मीडिया पर एपिसोड का एक प्रोमो वीडियो शेयर किया है। इसमें निक्की तंबोली जान कुमार से अपनी हेट मसाज और सुल्डर मसाज करवाती नज़र आ रही है। जान कभी निक्की का सिर दबाते हैं, कभी शुल्डर तो कभी बैक मसाज करते हैं। हलाकि मसाज के दौरान जान कुमार थोड़ा शर्माते हुए भी नज़र आते हैं। लेकिन निक्की तंबोली पूरी तरह से कमफर्टेवल नज़र आ रही है। वही आपको बता दे कि निक्की तंबोली को सेनियर्स का काफी सपोर्ट मिला है। सेनियर्स का मानना है कि निक्की बाकी के सारे कंटेस्टेंट्स में से सबसे स्ट्रॉंग और अपने लिए स्टैंड लेने वाली लड़की है। और उन्होंने अपने लिए दो बार इम्म्यूनिटी भी आंसिल की है। वही सोशल मीडिया पर निक्की को लेकर ऐसे भी आरूप लग रहे हैं कि सेनियर्स और सल्मान खांग जान बुचकर निक्की को सपोर्ट कर रहे हैं। काफी फैन्स हैश्टेग बायस्ट सीनियर्स के भी नारे लगाते नजर आएं।